स्वगत है आपके मेंट स्टेटिसेक्स के आपके शैनल पे और अभी ये एक बहुत इंपॉर्डेंट अपडेट है और ये अपडेट अभी के नहीं है दो दिन पहले हो गए दो तारिक दो अगस्ट 2019 की है काफी दो अगस्ट की आप काफी तुनों से पूछ रहे थे सर जो एन्वीयस का एक्जाम यानि कि एन्वीयस का एक्जाम जो जून में हुआ था 10 से 13 जून उसका रिजल्ट कब आएगा तो दो तारिक को ही इन्होंने अपना रिजल्ट डिकलिय कर दिया है लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट्स को भी पता ही नहीं कि रिजल्ट आ चुक है और पता भी चल चुक है तो वो इस रिजल्ट को ओपन नहीं कर पा रहे हैं इस रिजल्ट को ओपन करने में कुछ दिक्कते हो रही हैं तो किस तरीके से इस रिजल्ट को ओपन करना यानि कि interview की online training अगर आप चाहते हैं और आपको लगता है कि हाँ yes उस course को आप attend करना चाहते हैं तो वीडियो के comment box में एक yes की yes लिखिए और कि यह yes I want फिर उसके बाद तुरंती 2-3 दिनों के नदर हम एक interview course launch कर देंगे जो एक strategic interview course होगा जिसके आप पूरी training देंगे कि किस तरीके से आपको interview face करना है ठीक है तो वीडियो के comment box में जुरूर बताएगा तो चलिए अब शुरू करते हैं इस वीडियो को और बताते हैं किस तरीके से आपको सारी चीज़े पता चलना है सहसे पहले आप गूगल पर जाएए मैं शुरू से आपको steps बताता हूँ कि कैसे आपको सारी चीज़े ढूंड़नी है यहाँ पर आप सर्च कर दीजिए nvs results ठीक है nvs results आप सर्च कीजिए तो यहाँ से Google पर आपको suggestions शो होंगे यह देखें यहाँ पर suggestion शो हो रहे है तो यहाँ पर novodet.nvs recruitment जो results होगा आप इस पर click करेंगे इसको open करेंगे ठीक है जब आप इसको open करेंगे तो और मैं आपको suggest करूंगा कि result अगर आप mobile पर open नहीं कर पा रहे है तो इसको computer पर कीजिए यहाँ पर क्लिक करेंगे इस तरह किसे चीज़े आएंगे तो यहाँ पर दिखावा आपको नजर आ रहा है list of candidates shortlisted for the interview to the post of PGT under recruitment drive 2019 यहाँ पर आपको क्या करना है इस यहाँ पर link के नीचे जो red color का box है इस पर click करना है जैसी इस पर आप क्लिक करेंगे आप computer पर आप अपन किया होगा तो google drive में यह खुल जाएगा तो google drive में देखिए इस तरीके से result आपको open हो रहा है सभी subject के नाम यहाँ पर दिये हुए है तो इस result की क्या खास बात है और क्या क्या चीज़े इसके देखिए आप देख सकते हैं सभी subject के यहाँ पर और साथ में candidate का नाम और role number दिया हुए तो इसी तरीके से आप अंदाजा लगा सकते हैं और देख करके पता लगा सकते हैं कि आपका कहां से आएगा तो आप कहेंगे कि यह PDF डाउनलोड करके देखिए तो मैं बताना चाहूंगा कि पतानी किस तरीके से इन्होंने PDF डाली है यह PDF डाउनलोड नहीं हो रही है कुछ protected है नहीं हो पा रहा है तरीक को आपका CBT exam था ठीक है और बाद में अब्जेक्शन 18 से लेकर के 22 तक मंगाए गए थे अब इनको क्या है कि बाई जो the candidate have been shortlisted for interview for the post of PGT into the ratio 1 is 2 3 यानि कि जितनी post थी उसे 3 गुना जाथा candidates को बुलाया गया है तो आप समझ सकते हैं competition tough है list of candidates shortlisted for the interview is append for the information for all the concerned schedule of interview will be uploaded on the website of the samithi in due course यानि कि जो अभी interview का schedule है वो जल्दी ही NVS डाल देगी website पे candidates shortlisted for interview are therefore requested to visit the website of samithi regularly for the latest update in this matter अभी यह कर रहा है कि आप latest update के लिए website के साथ जूडे रहेंगे तो आपको यहाँ पे सारी information मिलती रहेगी तो यहाँ पे आपका result आ चुका है और अब यहाँ पे आप इस result के अंदर अपना नाम ढूंड सकते हैं और अगर आपका नाम इस list के अंदर है और आप चाहते हैं कि online interview course को जोड़ना तो आप video के comment box में जरूर बोलिए कि yes you want yes I want ऐसे आप लिखेंगे तो एक दो दिन के अंदर ही course prepare करके हम आपके साथ क्योंकि course हमारे पास already ready है यह से पहले kvS के लिए हमने किया था तो हमारे पास course ready है लेकिन उसके साथ nvS को रिले करके कुछ changes आएंगे तो उस सारे changes करके course आपके सामने आ गया है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर दीजे नहीं भी आ गया तो upcoming जो एन्वेस विकेंसी है उसके लिए 100% प्रिपेर करते रहें आज मैंने strategy बताई है उससे strategy के अनुसार कीजिए और बाकि ऐसी वीडियो के regular updates के लिए make sure के अपने चनल को subscribe करके बेल notification कौन कर दिया है फिला अब अब इक लिए इतना ही मिल तक लिए वीडियो में तो तक लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत